एक केजी प्याज की कीमत क्या होती है? क्या आप जानते हो? अब आप बोलोगे, ये भी कोई पूछने की बात हुई अंजना, हमें पता है कि एक केजी प्याज इंडिया में कितने का मिलता है, लेकिन एक केजी बाल नहीं, मेरा मतलब एक बाल की कीमत क्या होती है, सिर्फ वही समझ सकता है जिसके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होगा, आपके बाल झड़ेंगे, तो ऑब्वियसली आपको बॉल्डनेस शुरू हो जाएगी, या फिर आपको अकामा हो सकता है। अकामा भी एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आपके बालों की नई ग्रोथ होना बंद हो चुकी होती है, रीज़न चाहे कुछ भी हो। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ अनियन को कैसे आप अपने बालों के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। अब आप बोलेंगे कैसे? मैं अनियन पे आपसे चार से पाँच वीडियोस पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। आप चाहें तो इन वाली वीडियोस पे एक नज़र डाल सकते हैं और आप समझ जाएंगे कि आपके लिए अनियन कितना ज़्यादा एफिशिएंट और इफ़ेक्टिव है। और ये अनियन जब बाकी के इंग्रेडिएंट्स के साथ मिल जाएगा तो ये और भी ज़्यादा पावरफुल पावरफुल होता चला जाएगा। इसको कैसे यूज़ करना है चलो देखते हैं। Hi guys, welcome to my channel. मैं हूं अंजना। इस चैनल में शेयर करती हूँ बहुत सारी वीडियोस। सबसे पहले इस वाली रेमेडी को करने के लिए आपको प्याज चाहिए। आप पूछते हैं प्याज कौन सा लूँ, क्या मुझे बेबी अनियन चाहिए या नॉर्मल अनियन? आप कोई भी रेड अनियन ले सकते हैं, जो भी प्याज आपके पास है अवेलेबल वो आप ले सकते हैं। देन इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए पानी। आप एक ग्लास पानी लेंगे और उसे एक पैन में रखेंगे और उसके बाद आपने इसमें डालने हैं चावल। कौन से चावल? आप चावल कोई भी ले सकते हैं, कोई भी राइस, मोटा पतला जो राइस आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे वाइट राइस ले रही हूँ। इसको मैंने दो चम्मच वॉश्ड वाले राइस को अच्छे से इसके अंदर डाल दिया है। आप इसे बॉईल करो, बॉईल करो, बॉईल करो, तब तक बॉईल करो जब तक जैसे बॉइल्ड राइस होते हैं वैसा ना हो जाए। जैसे ही ये बॉइल्ड राइस बन जाए उसके बाद आप इसे निकाल देंगे। इसको आप किसी भी एक दूसरे वाले कंटेनर में डाल के रख सकते हैं। एंड उसके बाद आपने फिर से गैस में रखना है एक ग्लास पानी, जिसमें आपने डालने हैं फ्लैक्स सीड्स, जिसे कहा जाता है अलसी के बीज। अलसी के बीज आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आपके बालों में शाइन नहीं है तो उसके लिए भी बहुत अच्छे हैं। अगर बालों में ग्रोथ नहीं होती उसके लिए तो ये सुपर इफेक्टिव होते हैं और एफिशिएंट भी होते हैं। आप पाँच चम्मच मतलब कि फाइव टेबल स्पून के अलसी के बीज लेंगे। अलसी दो तरह के होते हैं, एक तो बहुत ही ज़्यादा डार्क ब्राउन होते हैं और एक हल्के हल्के से ब्राउन होते हैं। जो डार्क ब्राउन होते हैं वो आप ले सकते हैं, अदरवाइज आपके पास दूसरे वाले हैं तो भी आप ले सकते हैं, दोनों में से कुछ भी चल जाएगा। आपने पाँच चम्मच लेने हैं और अच्छे से इसे बॉईल करो, बॉईल करो, बॉईल करो। आप जब बॉईल करेंगे आपको जब तक इसमें एक you know white white सा ना दिख जाए, ऐसा लगेगा कि ये झाग है, पर असली में वो झाग नहीं होता। जब भी आप इसे बॉईल करते हैं तो ये ऐसा सा कुछ दिखाता है क्योंकि इसकी जेल बन रही है। जैसे ही आपको दिख जाए कि जेल बहुत ज़्यादा प्रॉपरली बन चुकी है, उसके बाद आप गैस को कर देंगे ऑफ। गैस को ऑफ करने के बाद आप इसे निकाल देंगे और इसे आपने उसी समय छान लेना है, उसी समय आप इसे फ़िल्टर कर लेंगे, जिससे कि एकदम से थोड़ा you know ज़्यादा थिक ना हो जाए। और आप इसे जो चावल रखे हैं उसी के ऊपर स्ट्रेन कर लेंगे। जब ये अच्छे से फिल्टर हो जाएगा उसके बाद इसमें आपने डालना है अनियन।
प्याज आप यहाँ पे एक लेंगे और इसे अच्छे से काट के आप इसमें डाल देंगे और उसके बाद आप इसे ग्राइंड करेंगे। किसके साथ? आप इसे ग्राइंड करेंगे दही, मतलब जिसे कर्ड कहा जाता है, उसके साथ आप इसे ग्राइंड करेंगे, जिससे कि आपको जो इसकी कंसिस्टेंसी मिलेगी वो एकदम स्मूथ होगी और आपके बाल, मतलब आपको देख के ऐसा लगेगा कि कोई मार्केट बेस्ड कंडीशनर जैसी कंसिस्टेंसी हो चुकी है, बिल्कुल ऐसा बनेगा ये। पर ये ऑब्वियसली कंडीशनर नहीं है, ये है अनियन का हेयर ग्रोथ मास्क जो कि आपको डबल ट्रिपल हेयर ग्रोथ दे पाएगा अगर आप इसे परसिस्टेंट और कंसिस्टेंट होकर लगाओगे तो। आपने इसमें अनियन के साथ ही इसे अच्छे से ब्लेंड कर देना है। जब ये ग्राइंड हो जाएगा प्रॉपरली उसके बाद आप इसे निकाल देंगे। इसको निकालने के बाद यहाँ पे आपने डालना है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल जिसे कहा जाता है अरंडी का तेल। कैस्टर ऑयल के ऊपर मैं दो से तीन वीडियोस ऑलरेडी आपसे शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप जाके उनको ज़रूर देखिएगा, आपको और भी समझ आएगा कि कैस्टर ऑयल को किस तरह से यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा थिक ऑयल होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते कि इसको यूज़ कैसे करना है। लेकिन इस ऑयल को अगर आप इस वाले पेस्ट में डालोगे तो आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। आपने यहाँ पे दो से तीन चम्मच के कैस्टर ऑयल को लेना है और इसमें डाल देना है। अब आप इसे बना करके रख सकते हैं। आप किसी भी you know container में इसको डाल के अपने लिए अप्लाई करना शुरू कर सकते हो। अगर आप इसकी बात करते हैं कि कब तक ये रेमेडी मैं रख सकती हूँ स्टोर करके, तो आप इसे चाहो तो फ्रिज में रख सकते हो। जब आप इसे फ्रिज में रखोगे तो अगले वाले हेड वॉश पे आपको इसे यूज़ करना है, उससे ज़्यादा दूर आप नहीं जा सकते हो क्योंकि इसमें प्याज भी डला है। पर क्योंकि इसमें राइस भी इसके साथ है तो अगले हेड वॉश तक ये चल जाएगा। मान लो अगर आपने आज हेड वॉश लिया है, आज शैम्पू किया है, तो अगले दो से तीन दिन बाद आपको इसे डेफिनेटली यूज़ करके मतलब ख़त्म कर लेना चाहिए। उसके बाद आप इसका अलग बैच बना लो और वैसे भी आपके लिए इतना ज़्यादा एफिशिएंट और रिजल्ट बियर करेगा कि आप इसे बार बार बनाओगे। सच में आप इसे बार बार बनाओगे क्योंकि आपको इतना अच्छा इससे रिजल्ट मिलने लग जाएगा। अप्लाई स्कैल्प पे करें या बालों पे भी अप्लाई करें, आप इसे चाहो तो बालों पे भी अप्लाई कर सकते हो, ऐसा नहीं कि स्ट्रैंड्स में अप्लाई नहीं कर सकते। पर मैंने इसे सिर्फ स्कैल्प पे अप्लाई किया है मेनली क्योंकि आपकी जो हेयर ग्रोथ होती है वो स्कैल्प से होती है, एंड से तो भैया बस स्प्लिट एंड्स ही आते हैं, है ना। तो इसलिए आप अपने स्कैल्प पे इसे अच्छे से अप्लाई करेंगे, अच्छे से अप्लाई कर लो और साथ के साथ आप इसे मसाज भी कर सकते हैं। मसाज के बारे में आपको शायद पता होगा कि नहीं, हेड मसाज आपके ओवरऑल you know brain की हेल्थ के लिए भी अच्छा है। आपको ब्रेन का भी सिग्नल जाता है, आपके ब्रेन में जब सिग्नल जाता है तो एक हार्मोन रिलीज होता है और जब आपकी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं तो आप खुद देखते हैं कि आपका जो हेयर फॉल हो रहा था, जो आप स्ट्रेस लेते रहते हैं उस वजह से जो हो रहा था वो भी नहीं होता, क्योंकि आपको पता है कि चिंता जो होती है वो आपके लिए क्या-क्या कर सकती है। अगर आप ज़्यादा ही चिंता लोगे तो आपके बालों की ग्रोथ नहीं होगी, ये आपको समझना पड़ेगा। तो इसीलिए नो स्ट्रेस, ओके। अच्छे से आपने इसे अप्लाई कर लेना है, स्कैल्प पे ज़्यादा आपने यहाँ पे फोकस करना है। चाहे तो आप इसे अपने स्ट्रैंड्स पे भी अप्लाई करके रख सकते हैं। इसे आपने अप्लाई करके रखना है 40 मतलब 40, 40 से 45 मिनट्स तक ऐसे ही आप इसे अप्लाई करके रख देंगे। अगर आप जूड़ा बनाना चाहें तो आप जूड़ा बना सकते हैं, बालों को थोड़ा सा फोल्ड करना चाहें तो फोल्ड कर सकते हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं है।
अगर आपको ऐसा लगता है कि आप किसी ऐसी जगह में रहते हैं जिसमें आप कोई भी हेयर मास्क लगाते हैं तो वो जल्दी से ड्राई आउट हो जाता है, तो तब आप क्या करेंगे, तब आप अपने पूरे हेड को एक शावर से कवर करेंगे, मतलब शावर कैप से, शावर से नहीं, शावर कैप से कवर करेंगे और ऐसे ही रखेंगे इसे 40 से 45 मिनट्स तक, जिससे कि ये बहुत जल्दी ड्राई ना हो। आप देखेंगे कि इतनी देर में ये आपका 80% सूख जाएगा, मतलब 20% ही गीला होगा, बाकी 80% सूख जाएगा। ओके, इसके बाद आप इसे अच्छे से हटा देंगे। इसको हटाने के बाद आपने इसे वॉश करना है शैम्पू के साथ। अब आप हमेशा पूछते हैं कि शैम्पू कौन सा है। मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि शैम्पू आपको हमेशा चेंज कर करके लगाना चाहिए। आप किसी भी एक शैम्पू पे नहीं टिके रह सकते हो। मतलब मान लो अगर मैंने बचपन में कभी हिमालय का शैम्पू लगाया है तो ऐसा नहीं है कि मैं आने वाली पूरी ज़िंदगी भर हिमालय का शैम्पू ही लगाती रहूँगी। या फिर अगर मैंने कोई ऑर्गेनिक शैम्पू लगाया, कोई एलोवेरा शैम्पू लगाया, या फिर कोई मैंने और ऐसा शैम्पू लगाया जिसमें आपको टी ट्री मिलता है, कोई टी वाटर शैम्पू लगाया, किसी भी तरह का शैम्पू लगाया, तो ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी भर मैं वही शैम्पू लगाती रहूँगी। तो इसलिए मैं आपको बोलती हूँ कि शैम्पू का कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि शैम्पू आप कौन सा ले रहे हैं, शैम्पू आप चेंज करते रहो। कई बार क्या होता है, आपको लगता है कि हेयर फॉल तो मेरा फिर भी परसिस्ट कर रहा है, मैंने तो रेमेडी लगाई थी फिर भी हेयर फॉल हो रहा है, तो इसमें ये रीज़न हो सकता है कि जो भी आप अपना करंट शैम्पू यूज़ कर रहे हो वो आपको सूट नहीं कर रहा है, तो आपने उस शैम्पू को चेंज करना है, बस इतना ही करना है। ये एक अच्छी प्रैक्टिस होती है आपके बालों की हेल्थ के लिए। ओके, तो आप शैम्पू कोई भी ले सकते हैं, जो आपको सूट करे वही ले सकते हैं। क्या इसके बाद कंडीशनर भी लगाना है? इसके बाद कंडीशनर लगाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत आपको नहीं फील होगी क्योंकि इसमें है राइस। मैं बॉइल्ड राइस पे आपसे 2 से 3 वीडियोस पहले भी दे चुकी हूँ। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आपने डेफिनेटली कुछ ऐसा नहीं देखा जो कि आपके बालों की ग्रोथ के लिए और बालों की शाइन के लिए भी साथ के साथ अच्छा है। तो उन वीडियोस का भी मैं रेफरेंस दे दूंगी, आप जाके उन्हें डेफिनेटली देखना। और कई लोग मुझे बोलते हैं कि हम ग्राइंडर में मिक्स करना ये थोड़ा सा हम नहीं कर पाते हैं, तो अगर आप नहीं कर पाते हैं तो इसके साथ अनियन जूस को यूज़ करने का कौन सा अलग वे है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं दूसरी वीडियो भी आपके लिए प्रिपेयर करूंगी। कौन-कौन देखना चाहता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए एक और वीडियो ऐसी क्रिएट करूंगी अगर आप देखना चाहते हैं तो। सो गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिससे मैं आपको ये बताऊँगी कि अनियन जूस को यूज़ करना है अगर ये ग्राइंडर वाले मेथड से नहीं किसी और मेथड से, तो क्या किया जाए। I'll see you on the next one. तब तक के लिए take care and bye guys.